राजू, इतने दिनों से तुम कहा थे? बहुत दीन हो गई? तुमें क्लास रूप में देखा नहीं मैंने? ओहो, मुझे देखने के लिए मरी जा रही है लो, देख लो कहो तो आज पूरा खोल कर भी दिखा दू ओ राजू के बच्चे, सिरे सिधे बताओ इतने दिनों से कहा गुम थे उस्टी से जवाब दिया तो इतने जूते परेंगे एतने जूते परेंगे कि कभी कुछ किसी को दिखाने के लायक नहीं रहोगे अब ऐसे कैसे अब गल्फ्रेंड हो तो गल्फ्रेंड ही रहो तुम तो बात बात पर बीवी की तरह तुरंत लात गुंसे मारने पर उतारू हो जाती हो वैसे शीला तुमने जो कोहिनूर मांगा था ना उसी के लिए मैं पैसे कठा कर रहा था अच्छा पैसे जमा हो गए तो हम लंदन कब जा रहे है कोहिनूर लाने नहीं रे मैं तो मेडिकल स्टोर पर जो कोहिनूर मिलता है उसकी बात कर रहा हूँ तो बोलो कब चलोगी ओयो कोहिनूर और मेडिकल स्टोर पर? मुझे कुछ समझ में नहीं आया दिद दिद को तमद में आया हो कि लादू कित कोहिनूर की बात कर ला है वो प्लीद कमिंट बॉक में लिखकर तीला को बता दो Good Morning Saaar Good Morning Bacchan सार आपके हात में यह क्या देख रहा हूँ यह किस चीज की किताब है यह शेक्सपियर की किताब है सेक्स की किताब? पढ़ने की क्या जरूत है सार एक उमर होने के बाद लोगों को इसके बारे में अपने आप पता चल जाता है और तो और सभी जानगरों को भी खुद बेखुद पता होता है हाथाल मैंने तो तुभा ही अपने महले में कुते को कुतिये के तात कलते हुए भी देखा है लेकिन मुदे नहीं लगता है कि कुते ने कभी पहले कोई किताब पपली होगी क्या आप इन फालतों चीजों की किताब पढ़ रहे हो सार अरे अगर इन चीजों के बारे में आपको नॉलेज चाहिए तो मुझसे कहिए ना मैं तो ऐसी नॉलेज फ्री में बाढ़ता रहता हूँ हातल मैं शेक्सपियर की बात कर रहा हूँ तो मैं पता भी है कि शेक्सपियर कौन है अब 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 शेक्सपियर आख माने जो जो आदमी अपने पियर मतलब की ससुराल में जाकर पत्नी के साथ शेक्स करता है उसे ही शेक्सपियर कहते होंगे अबे नालायकों शेक्सपियर अंग्रेजी के सबसे महान कभी का नाम है या अंग्रेजी भाषा के महान कभी है अंग्रेजी भाषा तो सुना होगा ना कि वो भी निसुना देखो सार भाषा के नाम पर मुझे ए और कई भाशाएं हैं जिसके बारे में हमें सीखना चाहिए अता ताग और कौन-कौन ती बाता है दो हमें तिकनी ताइए अरबी है चीनी है अंग्रेजी है यह सब भाशाएं कई देशों में बोली जाती है अरे यह भी कोई भाशा है अरे बोली जाती होगी यह दूसरे और चीनी को भी खा लेते हैं और तो और अंग्रेजी को तो पील दिया जाता है हमारे यहां लोग अंग्रेजी दिल खोल कर पीते हैं बोलते नहीं और अंग्रेजी पीने के बार तो ऐसे ही धड़ा-धड अंग्रेजी निकलने लगती है हाई लादू, हमाले याँ लोग इतवाता को क्यों नहीं बोलते हैं? अरे भाई, इन भाषाओं में वह ताकत नहीं है, वह दम नहीं है, जो हिंदी में है अर ये कैसे बहकेती कर लाए बे? भाषा भी कैसे ताकतवर होती है? हाँ सर, होती है न, जब भी कभी आपको किसी को डराना हो, खंकाना हो, या अपनी तरह से कुछ समझाना हो, तो बस एक बार कहके देखना, हिंदी में समझाओं क्या, फिर देखना, सामने वाला कैसे भींगी बिल्ली बनकर भागता है, भाई लादू, हिंदी तो तत्मे सुनने आते हैं, तुम्हारा थोबडा देखने नहीं, बड़ी आई पढाकू की नानी, है रजुआ, तुम अपने बखवाश बनकर, अचुप्चा पान खोल कर सुन, सार, मैं तो कान खोल कर ही सुनता हूं, आप और क्या-का खोल कर सुनते हैं, लगता है कल को तुनने के ल सुनो और समझ कर जवाब दो, सर, आपको जो पूछना है पूछो, ये ऐसे ही टाइम पास करते रहेंगे, तुम थोड़ा लाइन पास कर दो, कबसे मैं इस आस में टाइम पास कर रहा हूं, लो, पुड़ा लाइन पास कर दिया, कहीं कोई रुकावट नहीं, और चहिए, न कौण सा पान है, जिसे खाया नहीं जा सकता, वो कौन सा पान है, जिसे खाया नहीं जाता, वे रुड़ा, सवाऩ सुनकर तुम कहीं हस रहें, यह पढ़ता लिखता तो है नहीं, इसलिए इसे जवाब भी नहीं पता बस टाइम पास कर रहा है अरे बमलू अज देखो तो क्या हो गया राजु को सवाल सुनकर इसे हासी पर हशी आ रही है कहीं मिरगी का दोरा तो नहीं आ गया मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ पता नहीं आपको क्या हो गया है आपने ऐसा सवाली कर दिया कि मेरे आज नहीं मैंने तो बस यही पूछा है कि वह कौण सा पान है जिसे खाया नहीं जाता इसमें हसने वाली कौण सी बात है सार मुझे इस सवाल का जवाब सोचकर हसी आ रही है आच्छा तो तुम ही इसका जवाब पता है तो चल बता कि वह कौण सा पान है जिसे खाया नहीं जाता अस्तन पान आबे नालाया तुझे ऐसा ही उन्ता सिधा जवाब मिलता है नालाय कहीं का कुतल आप ही बता दो कि वो कौन ता पान है जिसे खाया नहीं जाता जापान जापान वह पान है जिसे खाया नहीं जाता वैसे शीला तो मुझे अस्तन पान मेरा मतलब है कि अपना पान कब खिलाओगी तुझे तो मैं आज पान नहीं कुछ और ही खिलाओंगी आज तो सब के सामने चपल से भी प्टियारे मोरी मैं याँ